हेलो फ्रेंज मैं बबली आप सभी को स्वागत करती हूँ एंडी लबली गाडन में तो देखे फ्रेंज अभी भी मेरे गाडन में गिंदे का फूल बोद अच्छे से खिल रहे हैं दो पोदे अभी भी है फ्रेंज विसकस सब अच्छे से नहीं खिल रहे हैं पोदे तो बहु और देखे फ्रेंस ये कटिंग लगाई थी फरबरी में होगर विला कि देखिए इसमें पूल आया है कि इसमें कितने सारे मैं कटिंग लगाई थी अभी मैं एक भी कटिंग हटाई नहीं हूँ क्योंकि क्या होता है धूफ से ऊपर के ब्रॉन्च सुख जाते हैं प्रेंच और नीचे हरे ही रहते हैं तो इसलिए भी सारे कटिंग इसमें ऐसे ही है इसमें पहले गिंदे का पथा था वो हटा दी और देखिये आज भी पुर्चोलगा में पिंक कलर का फुल है तो बहुत सा बढ़ने लगे हैं और देखें काजनिया में भी है अभी फुल छोटा हो गया है तो अभी सारे पोदे में पानी दी हूँ अज पाइप से बहुत अच्छे से पानी दी हूँ फ्रेंस क्योंकि हम वैसे देते हैं मगे से तो उतना नहीं होता है क्योंकि अभी बहुत तेज धू रहे थे और करे लेकर जो बेल था उसको मैं उपर चढ़ा दी हूँ फ्रेंस ऐसे बांद के तो यह उपर फैलने के लिए भी हो जाएगा और सिंगोनियम भी अच्छे से चलेगा वहां पे बहुत जैदे धूप रहे लग रहे थे प्रेंस सारे पते इसके खड़ाप हो रहे थी तो बहुत सारे हो गया है तो देखे मैं आज इस पोधे को रिपोर्ट करूंगी फ्रेंस तो पिछली बारिस के टेम में मैं यह कटिंग लगाई थी फ्रेंस तो बहुत अच्छे से पोधे चल रहे है पर नीचे से इसका जल गलने लगा है वैसे मैं इसका दो तीन कटिं बना के लगा दूँगे फ्रेंस अभी के टेम में लग जाते हैं कभी भी लग जाते हैं इसका कटिंग फ्रेंस इसको लग रहा है पानी जैदा हो गया है क्योंकि प्लास्टी के गमले में है अभी सारे पोधे को पानी देती तो इसमें भी डल जाता है फ्रेंस तो इसलिए अब मिटी के गमले में लगाऊंगी और छोटे छोटे गमले में लगाऊंगे फ्रेंस क्योंकि छोटे पोधे को हम अगर छोटे गमले में देते हैं तो वहीं सही रहता है फ्रेंस इसमें पानी का डर नहीं रहता है पानी से जर खराब नहीं होता है इस सब पोधे को बिल्कु से निकाल लेती हूं तो फिर देख लेती हूं इसका जढ़ सही है या नहीं तो मिटी तो नॉर्मल होंगी फ्रेंच से क्यूंकि इसको उतने खाद की जर अब सकताणे पड़ती है फ्रेंच यह बिल्कुन नॉर्मल मिट्टी में लग जाते हैं तो देखें दो तीन दिन पहले मैं किसी गमले में से निकाली थी तो ऐसे धूप में छोड़ दी थी फ्रेंस से कल साम में देखी बिल्कुल सुख गया तो उपर से मैं थोड़ा पानी का चिर्काव कर दी थी तो वहीं मिट्टी है तो मैं इसी में लगाऊंगी कुछ भी नहीं डालोंगी तो देखें मैं निकाल ली हूँ निसे जर सही नहीं लग रहा है फ्रेंस इसलिए ये खराप हो रहा था तो इसको मैं थोड़ा सा उपर से मिट्टी हटा लेती हूँ देखती हूँ कहां तक है तो ये पूरे ही सुखा लग रहा है नही हठाती तो फΟा मढ़ जाता तो इसको मैं तिनार चटिंग करके पतले-पतले से ब्रांच भाइअ ? ऊंस लग जाते हैं दीखें पूरा अंजय गल गया है गला भी नही 56 उ चनक इसको मैं और मैं यहां से लगा दूंगी तो फ्रेंस आप सब वीडियो के लास्ती जरूर ही बने रहना और मेरे वीडियो को लाइक करना फ्रेंच आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना आप कॉमेंट करके बस बताना फ्रेंच कि और हमें इस भी पौधे के साथ है देखवाल कैसी करनी चाहिए जो चीज मुझे पता नहीं है देखे मैं जो अनुभव करती हूं तो वहीं आप सब के साथ फ्रेंच सेयर करती हूं क्योंकि किसी की सुनाई बाते पर नहीं जाना चाहिए जब तक आप उसके साथ नहीं बिता होगे तब तक पता नहीं चलेगा तो देखे इसमें से दूध निकलने लगा तो थोरी देर जो कटिंग की हूं उसको सूखने द देते हैं तो सब भी होगा मिटी सही है फ्रेंच तो मिटी में कोई भी सिकायत नहीं है पता नहीं यह कुछ दिन पहले तो इस बड़े वाले में रिपोर्ट की थी फ्रेंच पहले छोटे से डब्बे में कटिंग लगाई थी उसमें बहुत अच्छे से चल रहे थे तो जलि पानी जैदे के कारण ही यह पौधा खराब हो गया होगा तो ऐसे ही मैं इसमें लगा लोंगी छोटे से पौधे हैं तो पौधा भी छोटा हो गया और गमला भी छोटा हो गया दोनों सेम साइज का है तो अभी इसमें इसको लगा देती हूं अब दूसरे वाले में कटिंग को लगा दूगी प्रेंस चली मैं दबा करें मिटी से नाहीं करता है अपने गाडन में हल्दी यूज यूज करती हूं टो मिटी में भी थ्षा साहलदी मिला दी थी और उपर से भी लगा दी हूं तो चलिए एक तो लग गया दूसरे को भी इसमें लगा लेती हूं तो बिल्कुल असानी से इसके कटिंग छोटा सा ब्रांच भी तूट जाता है फ्रेंस वह भी लगा देते हैं कहीं पर मिट्टी में दवात होगे तो किशी सब्सक्राइब करें से नियुदू को दिया हुए जाता है धालूसर घालθη लगा प्रेंस देद्साइब लगा लगाए शावा फद्साइब सच्छीं वहर देते हैं क्या दो इससे के रांचिहां से तोड़ लेती हूं तो dlatego एक्षं करते हैं 빠ное था तो बहुत असानी से लग जाते हैं और देखिए जब ये पधा अच्छे ग्रोथ पे आ जाएगा तो बहुत घना हो जाएगा फ्रेंच देखिए इसके कितने सारे नए ब्रांच निकल रहा है तो इसमें लगा लेती हूँ अभी मैं एक वार पानी दे दूँगी अच्छे से उसके बाद जब मिटी सुख जाएंगे तभी पानी दूँगी तो कटिंग को वैसे भी बहुत कम पानी चाहिए फ्रेंच क्योंकि इसके जड़तों रहते नहीं है जैदा पानी देंगे तो हमारा कटिंग खराफ हो जाता है फ्रेंच तो चलिए इसको अच्छे से मिटी से दबा देती हूँ और कहीं पर आप सभी को भी दिखता है फ्रेंच तो यह कटिंग जरूर लाना क्योंकि बहुत ही खुबसूरत लगते हैं अब बिल्कुल कम के अर्में धूप में भी चल जाते हैं फ्रेंच तो कहीं भी रखो सेट में भी रखते हैं तो बहुत अच्छे दूप चाहिए तो देखे जो पतले निकाले थी उसे बोतल में लगा दी फ्रेंच कहीं पहें कर दूँगी और यह सबको अच्छे से एक बार पानी दे देती हूं पहर यह पानी शोख लगा फिर से एक बार दूँगी फ्रेंच क्योंकि नीचे तक जिससे की मिटी बैठ ज इसमें ख्याल रखना परेगा प्रेंज तो ने कि हमारे पास कितने सारे बन गया जब रिपोर्ट की थी उस टेम इस तूट गया था कि छोटा सा के निगर फ्रेंज और इसमें देखिए कितने अच्छे केटरस का एक ही दिन वीडियो बनाई थी फ्रेंस और एक ही दिन लगाई थी देखिए इसका भी छोटा सा छोटा कर्टिंग लग जाता है तो अभी धूप तेज धूप में है फ्रेंस इसलिए सारे के पत्ते गिर गए है जब बारी शुरू हो जाएगी तो यह सब बहुत खिल गया है फ्रेंस बहुत ही प्यारे लग रहे है इसका फूल का साइज भी देखिए फ्रेंस काफी बढ़ा है तो जब पोर्चुल का खिलने लगेगा तो बहुत ही प्यारा लगेगा गार्टन तो मुझे उमीद है आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करक अगले वीडियो में किसी और टापिक के साथ